हेलो फ्रेंड्स, मैं Amarjit आप सभी को हमारे चैनल A SMARTHELP पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आपको Fino PAYMENT BANK का आईडी मिल गया है, जो मर्चेंट आईडी होता है फ्रेंड्स, उसमें Wallet Load लेना पड़ता है पुलिस वेरिफिकेशन के लिए। तो वो Wallet Load आपको कितना लेना है और कैसे लेना है, मैं इस वीडियो में लाइव Wallet Load लेकर आपको बताऊंगा। यहाँ पर फ्रेंड्स, Wallet Load का मतलब हो गया कि आपको मनी ट्रांसफ़र के द्वारा उस खाते में पैसा डालना होगा, क्योंकि जब आपने अपना मर्चेंट आईडी क्रिएट किया होगा उसी टाइम आपको Fino PAYMENT BANK का अकाउंट नंबर आपको मिल जाता है और यूज़र आईडी। तो यूज़र आईडी से तो आप अपना पोर्टल लॉगिन कर पाएंगे, लेकिन जो अकाउंट नंबर होता है उससे आपको पैसा अपने मर्चेंट आईडी में डालना पड़ेगा। तो आप कैसे डालिएगा यहाँ पर मैं बताऊँगा। यहाँ पर फ्रेंड्स, मैंने dogma soft कंपनी का यूज किया है मनी ट्रांसफ़र करने के लिए Fino PAYMENT BANK में। आप अगर किसी और कंपनी का यूज करते हैं तो उसका भी यूज करके आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बशर्ते उसमें फ्रेंड्स आप अपना अकाउंट नंबर सही डालिएगा, आपका मनी ट्रांसफ़र हो जाएगा। मनी ट्रांसफ़र कीजिएगा फ्रेंड्स तो अगर आपको जल्दी होगा तो IMPS से ही कीजिएगा, नेफ्ट से नहीं कीजिएगा, क्योंकि नेफ्ट का कोई भरोसा नहीं होता है। आधा घंटा में जाएगा, दो घंटा में जाएगा, चार घंटा में जाएगा या दिन भर भी लग जाता है। लेकिन IMPS से कुछ चार्ज ज़्यादा कटेंगे, लेकिन वहाँ पर तुरंत आपका पैसा क्रेडिट हो जाता है। आपको मिनिमम बैलेंस उसमें फ्रेंड्स दो सौ रुपये Wallet Load लेना है। दो सौ रुपये इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि आईडी और पासवर्ड मिलने के बाद आपको उसमें पुलिस वेरिफिकेशन करवाना पड़ता है। पुलिस वेरिफिकेशन का चार्ज 150 प्लस जीएसटी, मतलब कि टोटल आपका लगभग एक सौ सतहत्तर रुपये के आसपास कटेंगे। और आपका पुलिस वेरिफिकेशन चार से पाँच दिन और मैक्सिमम एक सप्ताह का टाइम लगता है, तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन का चार्ज उतना आपके वॉलेट से कट जाएगा। इसलिए मैंने बताया कि मिनिमम आप दो सौ रुपये वॉलेट में रखिएगा ही रखिएगा। अगर आपको ज़्यादा रखना है तो आप बिल्कुल रख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और पुलिस वेरिफिकेशन कैसे करवाएंगे उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको आई बटन और DISCRIPTION में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं कि पुलिस वेरिफिकेशन आप कैसे करवाइएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स पुलिस वेरिफिकेशन में आपको नहीं कहीं पुलिस स्टेशन में जाना है, नहीं पुलिस वाले लोग आपके पास आकर वेरिफिकेशन करते हैं, ये फिनो ऑटोमेटिकली करवा लेता है, आपको बस एक मैसेज करना होता है। तो इसका डिटेल्स में वीडियो बनाया हुआ है, वो आप जाकर देख लीजिएगा और उसको फॉलो करके अपना पुलिस वेरिफिकेशन कंप्लीट करवा लीजिएगा। इस वीडियो में मैंने बताया है खास करके कि आप Wallet Load Fino में कैसे ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। यहाँ पर फ्रेंड्स Fino merchant ID में आप पैसा कैसे अपना ट्रांसफ़र करके इसमें ऐड कीजिएगा उसके बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए फिनो में यहाँ पर अभी मेरा जीरो जीरो बैलेंस है, इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने रिफ्रेश करके दिखा दिया, यहाँ पर जीरो जीरो बैलेंस है। अब इसमें मैं कुछ पैसा ट्रांसफ़र करूँगा और उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि ये पैसा यहाँ पर आता है या नहीं आता है। तो यहाँ पर देखिए मैं फिनो में पैसा सेंड करने के लिए मैं एक कंपनी का आईडी यूज कर रहा हूँ फ्रेंड, dogma soft का। आपके पास RAPIPay, spice money जिसका भी है आप उसका यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डोगमा का आईडी लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स आईडी लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस नज़र आएगा। तो आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है थोड़ा सा और यहाँ पर लिखा हुआ है क्विक ट्रांसफ़र, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अगर आप मोबाइल नंबर से फर्स्ट टाइम मनी ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर ओटीपी आएगा, ओटीपी से वेरीफाई कर देना है। ओटीपी से वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए साइड में नज़र आ रहा है ऐड बेनिफिशियरी, तो आपको यहाँ से पहले ऐड करना होगा। तो ऐड पर क्लिक करते हैं। ऐड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए अकाउंट नंबर मांग रहा है, तो Fino PAYMENT BANK में जो भी आपको अकाउंट नंबर मिला है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। अकाउंट नंबर फ्रेंड जैसे ही आप आईडी क्रिएट करते हैं उसी टाइम मिल जाता है अकाउंट नंबर और यूज़र आईडी। तो आपको अकाउंट नंबर डाल देना है और नीचे यहाँ से आपको बैंक अपना सेलेक्ट कर लेना है, Fino PAYMENT BANK. तो यहाँ पर देखिए मैं Fino PAYMENT BANK सेलेक्ट कर लेता हूँ। बैंक यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पर आईएफएससी कोड डिफ़ॉल्ट ले लेता है फ्रेंड, तो इसमें आपको चेंज नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर बेनिफिशियरी नेम डाल देना है, जिनके नाम से आईडी है उनका नाम यहाँ पर डाल दीजिएगा। नाम डालने के बाद यहाँ पर देखिए सेव पर क्लिक कर देना है। साइड में यहाँ पर फ्रेंड्स गेट नेम है, आप गेट नेम पर अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका पाँच रुपये चार्ज काट लिया जाएगा, वो वेरिफिकेशन चार्ज होता है। यहाँ पर मान लीजिए कि आपका नाम प्रकाश कुमार है और यहाँ पर अगर आप विवेक कुमार भी लिख कर और गेट नेम पर क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पर सही नाम खोज कर ये लाकर आपको दे देगा। तो मैं यहाँ पर अकाउंट नंबर और ये सारा डिटेल्स फिल करके फ्रेंड्स और सेव पर क्लिक करता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका जितना भी यहाँ पर अकाउंट ऐड रहेगा वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे नीचे यहाँ पर ये ऐड हो गया है। तो यहाँ पर आपका जो भी अकाउंट रहेगा फ्रेंड्स तो उसके साइड में यहाँ पर देखिए नीचे डिलीट का एक आइकन बना हुआ है, ऊपर में ट्रांसफ़र लिखा हुआ है, तो आपको ट्रांसफ़र पर क्लिक कर देना है। ट्रांसफ़र पर क्लिक करने के बाद ऊपर में देखिए I am P S लिखा हुआ है। यहाँ पर हो सकता है आपको I am P S और नेफ्ट का ऑप्शन मिल जाए, लेकिन आपको I am P S he select करना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपको अमाउंट डालना है वो यहाँ पर डाल दीजिएगा। तो मुझे यहाँ पर अभी पुलिस वेरिफिकेशन के लिए दो सौ रुपये डालना है, तो मैं यहाँ पर दो सौ रुपये डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ट्रांसफ़र पर आपको क्लिक कर देना है। ट्रांसफ़र पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कंफर्मेशन मांग रहा है, तो यहाँ से यस कर देना है। यस जैसे ही कीजिएगा फ्रेंड्स तो आपके वॉलेट से यहाँ से पैसा डिडक्ट हो जाएगा और ये पैसा आपके Fino PAYMENT BANK में क्रेडिट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पर हम लोग बैक में आते हैं। बैक आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से आप ट्रांजैक्शन रिपोर्ट भी देख सकते हैं। नीचे आइएगा, यहाँ पर देखिए ट्रांजैक्शन हिस्ट्री लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो जितना रिचार्ज का रहेगा इस साइड दिखेगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है D M R transaction report, मतलब डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र यहाँ का यहाँ पर रिपोर्ट दिखाएगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही उस पर क्लिक किया तो यहाँ पर जो भी मनी ट्रांसफ़र मैंने किया था 200 का और जिस Account में किया था यहाँ पर सारा डिटेल्स नज़र आ गया है। अब हम लोग चलते हैं फ्रेंड्स Fino ID में और देखते हैं कि वहाँ पर हमारा पैसा ऐड हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पर देखिए अभी भी जीरो जीरो है, तो यहाँ से हम रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करते ही यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड दो सौ रुपये यहाँ पर ऐड हो गया है। इस प्रकार से आप Fino PAYMENT BANK का मर्चेंट आईडी में पैसा यहाँ पर लोड ले सकते हैं। और फ्रेंड्स इसके बाद आपको पुलिस वेरिफिकेशन के लिए एक मैसेज सेंड करना पड़ता है, उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको आई बटन और DISCRIPTION में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हमने जाना फ्रेंड्स कि आप Fino PAYMENT BANK में Wallet Load kaise le सकते हैं। आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।